सर, Maharashtra में वाजे परमवीर के अलावा जितनी तरीके की समस्याएं जो इस सरकार में देखी जा रही हैं वो ये आ रही हैं कि अब Nana Patole और Sanjay Raut का झगड़ा होता हुआ दिखाई दे रहा है। क्या दरार पड़ती जा रही है दोनों पार्टियों में?
देखिए, सौ करोड़ का स्कैम अगर खुलेगा महीने का तो दरारें तो पड़ेंगी कहीं ना कहीं। सबको पता चलेगा कि भाई पहले क्या होता होगा कि शायद नहीं पता चलता होगा कि कलेक्शन कितना हो रहा है। अब एक व्यक्ति ने आकर खुद ही बता दिया कि सौ करोड़ का कलेक्शन हो रहा है तो सब पूछ रहे होंगे भाई मेरे पास तो इतना कम आया, मेरे पास इतना आया, मेरे पास तो मिला ही नहीं, मुझे पता ही नहीं। तो इस चीज़ को देखकर लड़ाई तो लोगों में होनी ही है, उनको ये पता है कि, और ये चीज़ें जनता के बीच में भी अब आएंगी। क्योंकि पहली बात तो ये कि अगर हम विचारधारा के स्तर पर देखें तो तीनों ही पार्टियां बिल्कुल एक दूसरे से जुदा थी। Congress और एनसीपी तो फिर भी एक तरह जेल होती थी, उन शिवसेना का आकर लग जाना और किसी तरह से तीन पहियों वाली सरकार चलाना अपने आप में बड़ी बात थी। खैर उन्होंने एक साल में पुल ऑफ किया, लेकिन उसके बाद इस तरह के करप्शन केसेस, आतंकवाद के केसेस, एक्सटॉर्शन के केसेस, हत्या के केसेस, इतने सारे केसेस निकलकर एक ही केस में से आ गए हैं, तो सवाल तो ज़रूर उठेगा अब जिम्मेदारी कौन ले। देशमुख जो हैं एनसीपी के हैं, परमवीर को लोग कहते हैं शिवसेना के हैं, वाजे को कहते हैं शिवसेना के हैं। जाहिर है तो एक कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी किसको लें। देशमुख को लेकर शरद पवार जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया जिसमें उन्होंने कहा कि वो तो अपने घर में क्वारंटीन थे, पता चला वो तो कहीं हवाई जहाज से घूम रहे थे। इस तरह की चीज़ें अभी आप इसमें देखेंगे और ये और एक्सट्रीम लेवल पर जाना है। केस जितना सीधा साधा दिख रहा है उतना सीधा साधा है नहीं। इस देश के इतिहास में पहली बार ऐसा हो रहा है कि ऑन सर्विस, ऑन ड्यूटी एक कमिश्नर एक आरोप लगा रहा है एक प्रदेश के गृह मंत्री पर कि महीने का सौ करोड़ का कलेक्शन ये हमसे करवाते थे और उस कलेक्शन के लिए कहाँ तक पहुंच गए ये लोग, एंटेलिया के घर जाकर बॉम्ब रखने लग गए, एंटेलिया के बाहर जाकर। इससे ज़्यादा गिरी हुई हरकत इस देश में किसी सरकार ने आज तक, और सरकार में रहते हुए इस तरह के आरोप आज तक किसी पर लगे नहीं हैं।
सर, ये जो दरार पड़ रही है इसका मुख्य कारण ये है कि अभी Sanjay Raut ने कुछ दिन पहले बयान दिया था, उन्होंने ये कहा था कि यूपीए का जो अध्यक्ष है उसे बदलना चाहिए। तो इसी को लेकर Nana Patole ने कहा था कि Sanjay Raut जिस तरीके के बयान दे रहे हैं उनकी बात नहीं मानी जाएगी क्योंकि वो यूपीए का हिस्सा नहीं है, तो वो किस तरीके से इस तरीके की बातें कर सकते हैं।
देखिए, मुझे ये लगता है कि जहां तक बात Sanjay Raut की, ये बात तो गलती से कभी-कभी ही सही वो सही कह देते हैं, वैसे तो सौ में से निन्यानवे बार गलत बोल के एक ही बार वो सही बोलते हैं, लेकिन चलो एक ही बात उन्होंने सही बोली। और कहीं ना कहीं Congress की फिक्र है, वो उनके अलायंस हैं, धीरे धीरे शिवसेना भी एक सेक्युलर पार्टी बन गई है, तो वो उनकी उनकी चिंता है वो कि जिस तरह से rahul gandhi जी, जिस तरह से सोनिया जी का स्वास्थ्य ठीक रहता नहीं है, राहुल जी देश में रहते नहीं हैं, उनके बड़े काम होते हैं, बाहर घूमना आना जाना पड़ता है, पारिवारिक जिम्मेदारियाँ होती हैं, तो उनको देखते हुए उन्होंने सलाह दी थी। अब मानी नहीं, बात अलग है, लेकिन उन्होंने सही कहा था। और जहाँ तक बात आपस में आ, सही सामंजस्य ना होने का है कि जब इस तरह की सिचुएशन आ जाती है आपकी पार्टी के सामने, आपके अलायंस के सामने, तो आप डिफेंड नहीं कर सकते। आप कितनों को डिफेंड करेंगे? आपने सचिन वाजे को सामना के तहत रोज रोज डेली डिफेंड किया। उद्धव ठाकरे जी यहाँ तक बोल गए कि ये लादेन नहीं है, लादेन नहीं है, लेकिन बॉम्ब तो रख ही रहा है ना। अब तो एनआईए ने कह दिया, तो वो भी वही करता था, वो भी वही करता था, आपकी पार्टी का प्रवक्ता था। आप मुझे एक चीज़ बताइए, इस देश में आर्मी में रहते हुए कोई व्यक्ति पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर सकता है क्या? फोर्सेस और पुलिस अपॉलिटिकल चीजें हैं। वो प्रवक्ता था, आपने उसको रीइंस्टेट किया क्यों? आपने उसको रीइंस्टेट करके अपने प्रवक्ता को पुलिस में पहुंचाकर उससे कलेक्शन और उगाही का काम शुरू कर दिया। आज छुपे हुए घूम रहे हैं। हर छोटी सी बात पर, गली के नुक्कड़ पर अगर किसी कुत्ते को टायर से कुचला जाए बेचारा, या फिर जो गलत है अगर गलती से कोई एक्सीडेंट हो जाए तो उसके लिए इस देश का विपक्ष narendra modi जी से इस्तीफा मांग लेता है। इतना लंबा समय हो गया, 5 तारीख को मनसुख हिरेन की हत्या हुई थी, आज तक उद्धव ठाकरे जी पता नहीं मातोश्री से बाहर निकल ही नहीं रहे हैं, बिल्कुल बोल ही नहीं रहे हैं, कोई एक जवाब ही नहीं है, कोई एक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं है। अरे आपकी 12.5 करोड़ जनता और देश की 135 करोड़ जनता जानना चाहती है कि वो 100 करोड़ रुपए कहाँ छुपा कर रखते थे, कौन कौन बांटता था, किस किस में था और क्या रीजन था। आपने इस तरह की चीजें की हैं, जनता को जवाब दे ही दीजिए। जनता में आप विपक्ष में नहीं हैं, अब अब आप एक स्टेट के मुख्यमंत्री हैं तो जवाब तो आपको देना पड़ेगा।
सर अभी आपने मुख्यमंत्री की बात की तो मुख्यमंत्री को लेकर तो जनता की तरफ से ये भी सवाल उठ रहा है कि एक तरफ Nana Patole और Sanjay Raut आपस में लड़ाई लड़ रहे हैं और तमाम तरीके की चीज़ें एक दूसरे को ये कह रहे हैं, उसके बावजूद भी मुख्यमंत्री की तरफ से एक वर्ड नहीं कहा जाता किसी भी चीज़ को लेकर, चाहे फिर वो परमवीर का मामला हो या फिर सचिन वाजे की चीज़ें हो।
नहीं, मैं तो लगातार यही तो कह रहा हूं आपको, मैंने भी तो अभी यही कहा कि यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि आप जवाब नहीं दे रहे हैं। अगर आप जवाब देते तो ज़्यादा बेहतर रहता, जनता को आके क्लैरिफाई करते तो ज़्यादा बेहतर रहता। अगर आप बताएं कि कैसे कैसे ये क्या हुआ, वाजे गेट में कौन है, कौन कौन शामिल है, Anil Deshmukh जी का क्या रोल है, सचिन वाजे का क्या रोल है, तो जनता को एटलीस्ट समझ में तो आए। एक मुखिया का काम होता है हर चीज़ों पर बोलना। narendra modi जी तो कोई भी बात हो उस पर कहीं ना कहीं लोकसभा राज्यसभा में जाकर बोलते ही है, आपको भी तो जवाब देना पड़ेगा ना। कांड इतना बड़ा हो, जब पुलिस में बैठा हुआ एक अधिकारी आतंकवाद की घटना में, हत्या की घटना में संलिप्त पाया जाए, जब उसकी गाड़ियां उसी शहर के कमिश्नर के ऑफिस में पाई जाएं, जब आपकी इस तरह की कॉन्वर्सेशंस आएं, जगह का कमिश्नर उठकर सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाए ये कहते हुए कि 100 करोड़ की उगाही का प्रेशर है मेरे ऊपर, सीबीआई चाहिए मुझे, तो तब तो जवाब दीजिए। नैतिक तौर पर सरकार चले जा रहे हो या फिर बस फेविक्विक लगाकर कुर्सी पर बैठे ही रहना है, वही महत्वपूर्ण है।
सर अगर Sanjay Raut और Nana Patole की बात हम करें तो Sanjay Raut ने तो Nana Patole तक ये तक कह दिया कि ये जो बयानबाजी कर रहे हैं Nana Patole तो एक जिले के नेता हैं।
देखिए, मुझे लगता है Sanjay Raut को तो इस दुनिया में सभी जिले के नेता लगते हैं, उनसे बड़ा कोई नेता नहीं है, लेकिन उनको बहुत बेहतरीन और सटीक जवाब देवेंद्र फडणवीस जी ने दिया था। उन्होंने कहा था कि Sanjay Raut इतने बड़े नेता नहीं है कि मैं उनकी हर बात का जवाब दूं, वो तो बोलते ही रहते हैं। तो उनके लिए यही जवाब है कि Sanjay Raut इतने बड़े नेता तो नहीं है कि हर किसी का कद वही तय करेंगे, या वो नेता कितना बड़ा है उसको मापने की मशीन सिर्फ Sanjay Raut के पास है, देश में किसी और के पास है नहीं।
वो छोटा मुंह बड़ी बात होती है, थोता चना बाजेगा ना, उत्तर प्रदेश में हमारे एक कहावत है। तो ठीक है, उनको रखा हुआ है चीफ स्पोक्स पर्सन के तौर पर शिवसेना ने। अब वो उठते हैं सुबह उठते कि क्या बोलूँ क्या बोलूँ क्या बोलूँ क्या बोलूँ, माइक बुलाया, कुछ भी बोल दिया, चलिए ठीक है आज के लिए ये हो गया। ये न्यूसेंस वैल्यू क्रिएट करने वाली बात है और कुछ नहीं।
सर, अगर Sanjay Raut की हमने बात की तो Sanjay Raut ने तो BJP को लेकर भी ये बातें कही हैं कि जो भी चीज़ें Maharashtra में हो रही हैं या फिर Anil Deshmukh का जो इस्तीफा मांगा जा रहा है, ये सारा परपंच BJP का रचा हुआ है।
एंटेलिया के सामने जो घर के सामने बॉम्ब रखने गया था वो BJP का प्रवक्ता था। मनसुख हिरेन की जिसने हत्या की वो BJP का प्रवक्ता था। सीबीआई इंक्वायरी जिसके खिलाफ मांग रहे हैं परमवीर वो BJP का कार्यकर्ता है। सौ करोड़ की कलेक्शन जो गृह मंत्री पर आरोप लग रहे हैं वो BJP के कार्यकर्ता हैं। परमवीर BJP के आदमी हैं, शरद पवार जी भी BJP के आदमी हैं, सभी BJP के आदमी हैं। अरे कैसी तर्कहीन बात है। आप मुझे एक चीज़ बताइए, आप बॉम्ब लगाओगे, गुंडागर्दी करोगे, लोगों को मारोगे, अपने प्रवक्ता को एपीआई बनाओगे, उसके ऊपर इतनी उसे इतनी ताकत दे दोगे, उसकी डायरेक्ट रिपोर्टिंग Anil Deshmukh को कराओगे, उसके पास से पाँच पाँच छः छः लग्जरी इंपोर्टेड गाड़ियाँ निकलेंगी, उनमें आपके मंत्री घूमते होंगे, उस आदमी को इतना सुपर कॉप बना के प्रोजेक्ट करेंगे, आपके हर केस में वो आपको मदद करेगा, जर्नलिस्टों को गले से पकड़ के घर से खींच कर लाएगा, एक महिला का घर तोड़ेगा, उसके अलावा पालघर के केस में भी कहीं ना कहीं हर जगह उसको इन्वॉल्व करके आप सुपर कॉप बनाने की कोशिश करेंगे, और जब उस सुपर कॉप पे आतंकवाद का आरोप लगेगा तो आप कहेंगे ये सब BJP का किया था।
सर, आपने सुपर कॉप की बात की, यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट सवाल ये भी है कि जो वहाँ के गृह मंत्री हैं यानी कि Anil Deshmukh के ऊपर जो सवाल ये जो एलिगेशन लगाए जा रहे हैं वो आईपीएस ऑफिसरों की तरफ से लगाए जा रहे हैं। एक तरफ परमवीर हैं तो दूसरी तरफ हैं रश्मि शुक्ला। रश्मि शुक्ला ने जो रिपोर्ट सौंपी है, जितनी भी चीज़ें निकलकर सामने आ रही हैं, एक तरफ तो शिवसेना और ये सरकार है इसकी तरफ से ये कहा जाता है कि रश्मि शुक्ला BJP के एजेंट हैं और दूसरी तरफ रश्मि शुक्ला के ऊपर जो कि आईपीएस अधिकारी हैं उनके ऊपर एफआईआर दर्ज करा देते हैं ये लोग।
कमाल की बात यह है कि कच्चे चिट्ठों में निकल क्या रहा है वो इंपॉर्टेंट नहीं है, वो निकले बाहर कैसे ये इंपॉर्टेंट है। मतलब ऐसा है कि हमने गुनाह कर दिया उसकी कोई बात नहीं होगी, लेकिन वो गुनाह पकड़ा गया तो पकड़ा किसने उसको पकड़ो। ये कैसी मानसिकता है? एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है कि वो जो जिस तरह से मानसिकता शुरू से चलती आ रही है वही है कहीं ना कहीं। इनको लगता है कि ये Maharashtra के राजा हैं। लोकतंत्र में कुर्सी जनता के ऊपर होती है, कुर्सी जनता तय करती है, मुख्यमंत्री जनता तय करती है। आप पिछले दरवाजे से बंद तो गए, आप मुख्यमंत्री हैं तो आप स्टेट चला तो रहे हैं। दुनिया के सबसे बेहतरीन चीफ मिनिस्टर बताता था ना पूरा बॉलीवुड इनको, अभी तो कोई बोल नहीं रहा, एक भी ट्वीट नहीं है ऋतिक रोशन से लेके किसी का भी, जितने लोगों ने भी कहा था, अली फजल से लेकर सब ने best world best chief minister. अब वर्ल्ड बेस्ट चीफ मिनिस्टर के वर्ल्ड बेस्ट मैन जो हैं आतंकवाद के आरोप झेल रहे हैं। होता कोई और अभी तक देख लीजिए किस तरह से आतंक उतर गया होता। ये केस अगर उत्तर प्रदेश में हुआ होता सोचिए क्या होता योगी जी के साथ और क्या पुलिस के साथ होता। कोई बात करने को तैयार नहीं है वाजे गेट पर, कोई बात करने को तैयार नहीं है Anil Deshmukh पर, कोई बात करने को तैयार नहीं है उद्धव ठाकरे जी पर। क्यों?
क्योंकि ठीक है अब चुप हो जाते हैं, उनका अपना मामला है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है, करप्शन किसने निकाला, क्यों निकाला, ये महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन ये हुआ है, हो रहा है और इस देश के इंडियन लीगल सिस्टम में पहली बार ऐसा हो रहा है। नैतिकता के आधार पर ही अब तक इन लोगों को चले जाना चाहिए था, लेकिन bengal चुनाव के चलते अगर वो सोच रहे हैं कि उनसे वो हट गई हैं चीज़ें, तो वैसा बिल्कुल नहीं है। इस बारे में जवाब मांगा जाएगा और पूरी तरीके से bhartiya janta party सबको नकाबपोश जितने भी हैं।
सर, जिस तरीके से रश्मि शुक्ला के ऊपर इनकी सरकार की तरफ से एफआईआर दर्ज करा दी गई है, क्या इतनी सारी चीज़ें कराने से या फिर परमवीर के जो पुराने केस खोले जाने की बात कही जा रही है, क्या इन सब चीज़ों से जो गुनाह सामने आए हैं या फिर जो 100 करोड़ रुपए की उगाही सामने आई है, क्या ये सब चीज़ें छुप जाएंगी?
देखिए, ये तो इनके कल्चर में रहा है। आ, ये लता मंगेशकर और सचिन के ट्वीट को इन्वेस्टिगेट करने की बात कर सकते हैं, ये किसी का घर तुड़वा सकते हैं, जो सुप्रीम कोर्ट ने माना गलत तरीके से किसी को गिरफ्तार करा सकते हैं, ये हत्या के साजिश वालों को इस तरह से जाने दे सकते हैं जिसमें से अट्ठावन लोग जमानत पर निकल कर आ गए पालघर लिंचिंग में। ये पिछले एक साल से जो ये सरकार चली है, तीन सौ पैंसठ दिन अगर ये रहे हैं तो यकीन मानिए तीन सौ पैंसठ के तीन सौ पैंसठ दिन इनके साथ कोई ना कोई कंट्रोवर्सी जुड़ी रही है। अरे भैया काम करिए, Maharashtra सबसे ज़्यादा वर्स्ट स्टेट है उत्तर इसमें आपका हिंदुस्तान में कोरोना को लेकर। आपकी हालत ख़राब है, आपका लॉकडाउन सक्सेसफुल नहीं हुआ। पुणे का हाल देखिए, Mumbai का हाल देखिए, उस पर काम कीजिए ना। Sanjay Raut को कहिए कि निकल कर रोज़ सुबह माइक पर बोलने से पहले बेहतर है जनता के बीच में जाके एक बार थोड़ा सा अपने जनता, आखिरकार वो वहीं से राज्यसभा है ना, उनकी भी अपने लोगों के प्रति कोई जिम्मेदारी है। ये ये लेकिन नहीं, इनको तो रहना है ना, इनको तो बस न्यूज़ में रहना, न्यूसेंस क्रिएट करना है, एक उसी की वैल्यू है, कहीं बात नहीं करनी। आप मुझे बताइए डेवलपमेंट पर कितनी कॉन्फ्रेंस की महाविनाशकारी अघाड़ी ने? कोई एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की हो?
कोरोना पे बातें तो करते हैं, निकल के सामने आता।
कोरोना पे कोई बात करते किया क्या है? घर में बैठे हुए सौ सौ करोड़ की उगाही तो घर ही पहुंच जाती है, तो उनको क्या जरूरत है भाई जनता के बीच में आकर काम करने की? जनता के लिए सरकार होती है, जनता के लिए काम करना होता है, जनता के लिए काम करें, ये महत्वपूर्ण है।
धन्यवाद।